दोस्तो पनीर भारती आहार का एक आहम हिस्सा है जो न को स्वाधिश्ट होता है बलकि स्वास्थे के लिए भी बेहत फाइदेमंद होता है इसमें प्रोटीन, कैलसियम, फासफोरस और विटामिन्स की भरफूर मात्रा होती है जो सरीर के कई अंगों के स्वास्थे को बनाय रखने में सहयो करती है आईए जानते हैं पनीर के कुछ आदभूत स्वास्थे लाभ के बारे में नम्बर वन, जोडों का दर्द में राहत पनीर में कैलसियम और मैंगनिसियम जैसे तत्व होते हैं जो हड़ियों और जोड़ों को मजबुत बनाते हैं यह जोड़ों में सूजन और दर्द को कम करने में सयो करते हैं जिससे गट्या और अन जोड़ों के रोग में राहत मिलती है नमबर टू थाकान और कमजोरी दूर करे पनीर में प्रोटीन और आने फोसक तत्व होते हैं जो सरीर को उर्जा प्रदान करते हैं यह थाकान को दूर करता है और सरीर को ताजगी और शक्ति से भरपूर करता है आसका सारेरिक या मांसिर ठाकान के बाद पनीर का शिवन ताज़गी देता है नमबर थ्री वात पित बिकार में राहत हायरवेद के नुसार पनीर वात और पित को संदूर्ट करने में सयो करता है या सरीर में ठंड़क पैदा करता है और वात्पित से समस्याएं जैसे गया, सूजन और जरन को कम करता है पनीर में आच्छे फैट्स होते हैं जो दिल के स्वास्थे को बना रखते हैं यह कुलेस्टराल को नियंतरित करता है और हिर्दे रोगों के खत्रे को कम करता है पनीर का सिमित सिवन हिर्दर के लिए फायदे मंद है नमबर 5 हड़ियों और दातों को मजबूत बनाता है पनीर कैसियम का एक बहतरिन स्रोथ है जो हड़ियों और दातों को मजबूत बनाए रखता है यह हड़िय की घनता को बढ़ाने में सयो करता है और कैस्यम की कमी से होने वाली समस्यों को दूर करता है पनीर का शिवन वीधी और मात्रा पनीर का सिवन सलाद, सेंड़्वीच, पराठों या करी में किया जा सकता है प्रति देन 100 से 150 ग्राम पनीर का शिवन करना आदर्श होता है इसे नास्ते, लंज या डिनर में आसानी से सामिल किया जा सकता है वजन घटाने के लिए इसे स्वित मात्रा में लेना चाहिए पनीर खाने के नुक्सान पनीर में सचुरेटेड फैट्स होते हैं इसलिए अधिक सिवन से वजन बढ़ सकता है ये दे किसी को दूद से एलर्जी है ये लाक्टोज इंटोलरेंस है तो पनीर का सिवन परेशानी का करन बन सकता है उच कोलेस्टराल वाले प्यक्तियों को पनीर का सिवन नेंतरित मात्रा में करना चाहिए तो दोस्तों पनिर का संतुलित सेवन स्वास्ते के लिए कई लवकारी हैं जैसे जोणों का दर्द, ठकान और हिर्दस स्वास्ते में सुधार हाला कि इसे सिविद मातरा में सेवन करना चाहिए ताकि इसके संभावित नुकसान से बचा जा सके हैं ठैंक्स पर वाचिंग